आशा करता हूँ आप सब बहुत बढ़िया होंगे। मैं स्वागत करता हूँ अपने एक YouTube channel BPSC demystified में। अब तक की कहानी ये थी कि हम लोग ने स्टोन एज को कवर कर चुके थे, किया था, आईवीसी कवर कर लिया था और साथ ही साथ ऋग्वेद को भी कवर कर लिया था। इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज टॉपिक जो हमारा है वो है Buddhism, ठीक है। तो भगवान बुद्ध से रिलेटेड आज जो भी चीज़ें हैं उस चीज़ का हम लोग चर्चा करेंगे। और चर्चा के साथ ही साथ आज एक और नोटिस आया है BPSC 69 की तरफ से, कुछ पदों को बढ़ाया गया है, ठीक है ना। 69 BPSC के लिए कुछ पदों को बढ़ाया गया है डीएसपी की, जिसमें पद शामिल है। तो आप लोग पूरे जोर शोर से लगे लग जाएं। देखिए हमारा काम क्या है, जो हमारे पास जो पोस्ट आएंगे हमको उस पर अप्लाई करना है और उस पर सिलेक्शन अपना लेना है, ठीक है। वो काम आयोग का है, वो हमारा काम नहीं है कि ये पोस्ट नहीं आया है तो हम नहीं अप्लाई करेंगे, ऐसा है वैसा है, ऐसा कुछ नहीं करना है। आप अपने तरफ से पूरी तैयारी कीजिए, अपने तरफ से पूरा एफर्ट लगाइए। और अगर एफर्ट अगर सही से लगाएंगे तो देखिए हम लोगों को क्या करना होगा ना, हमारा क्या काम है, एफर्ट लगाना। हमारा ये काम नहीं है कि BPSC ने हमें ये मनचाहा पद नहीं दिया है, ऐसा है वैसा है, ठीक है ना। जो होगा वो BPSC के आयोग अतुल सर कर रहे हैं, देख रहे हैं, वो ज़्यादा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, पढ़ाई अच्छे से करना और अपना सिलेक्शन लेना। चलिए दोस्तों आज स्टार्ट करते हैं Buddhism बिना फर्दर डिले किए हुए। Let's get started. Topic है हमारा Buddhism. Gautam Buddha was born in Lumbini, ठीक है। वो कहाँ पे है, कपिलवस्तु के पास। वो उनका जन्म हुआ था 563 बीसी में, ठीक है। उनके फादर का नाम क्या था, शुद्धोधन था। और वो क्या, क्या थे, चीफ थे शाक्य क्लैन के। उनकी माता का नाम महा, महादेवी था, मतलब गौतम बुद्ध के माता माता जी का नाम क्या था, महादेवी था। उनको महामाया भी कहते थे। वो कहाँ के थे, कोलियान क्लैन की थी, ठीक है। उनका चाइल्डहुड का नाम गौतम का क्या था, सिद्धार्थ था। कुछ समय के बाद उनके जन्म आ, मतलब जन्म होने के बाद उनकी माता का क्या हो गया, मृत्यु हो, उनकी माता के माता की क्या हो गई, मृत्यु हो गई, ठीक है ना। उन उसके बाद उनका जो लालन पोषण किया वो किसने किया, उनकी आंटी प्रजापति गौतमी ने किया, ठीक है ना। उनकी गौतम बुद्ध की जो आ, क्या गौतम बुद्ध तो उनको इनलाइटेंट के बाद बोला जाता था। उनका पहले नाम सिद्धार्थ था, जो कि अभी हम लोगों ने ऊपर देखा है। सिद्धार्थ का सिद्धार्थ के सिद्धार्थ का जो विवाह हुआ वो सोलह साल की उम्र में हो गया था। किसके साथ हुआ था, यशोधरा के साथ। वो डॉटर किसकी थी, शाक्य क्लैन की थी, ठीक है। In the later text Buddhist text in the later Buddhist text the name of Yashodhara, Yashodhara का जो जो नाम था वो बताया गया है। उनका क्या नाम था, गोपा, बिंबा और बद बदकाशना था, ठीक है, भदकाशना, ठीक है ना। और भी उनके नाम थे, सन नेम और उन दोनों के मतलब सिद्धार्थ और क्या कहते हैं यशोधरा जो थी उनके उनके पुत्र का नाम, मतलब सिद्धार्थ के पुत्र का नाम क्या था, राहुल था। और साथ ही साथ देखा गया कि सिद्धार्थ ने अपने जीवन में एक जीवन काल में चार सीन देख लिए जो उनके जीवन पे एक बहुत गहरा प्रभाव छोड़ के गए, ठीक है ना, उनके लाइफ पे। वो क्या क्या था, ओल्ड मैन थे, एक सिक पर्सन था, एक डिसीज्ड आदमी था और एक ब्लेस्ड सेंट था, ठीक है। ये चार आदमी, और ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि ये इवेंट्स हैं जो बुद्ध बुद्धा के लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट की, तो क्वेश्चन बनने की यहाँ से चांसेस बहुत ज़्यादा हो सकती है। प्लीज़ इसको नोट डाउन करेंगे सब लोग।
सिद्धार्थ ने डिसाइड किया to abandon his wife and children and left the home while they were sleeping. और सिद्धार्थ ने ये डिसाइड किया कि अब वो क्या कहते हैं, गृह त्याग करके और अपने बीवी बच्चों को छोड़ करके रात में वो निकल जाएंगे, ठीक है। और the time of renunciation Siddharth was 29 years old, ठीक है ना। At the time of renunciation Siddharth का उम्र तक क्या 29 साल था महज। Abandoning of home in Buddha, abandoning of home in Buddhist text as known as Mahabhinishkarma, ठीक है ना। और मतलब गृह त्याग करने का बुद्धिस्ट टेक्स्ट में उसको क्या कहते हैं, महाभिनिष्कर्मा कहते हैं। He met the Acharya of Samkhya philosophy. वो उन्होंने उनकी जो एक मुलाकात हुई किससे, आचार्य थे, उनका नाम क्या था, समा, जो कि समा के फिलोसफी से रिलेट, रिलेटेड रिलेशन था उनका, उनका क्या नाम था, अलार कलाम, जो कि कहाँ पे थे, वैशाली के पास उनकी क्या बोलते हैं, मुलाकात हुई। सिद्धार्थ जो थे वो राजगिरी पहुँचे एंड मीच अनेदर द्रोणाचार्य। जो सिद्धार्थ थे वो क्या किए, दूसरी जगह पहुँचे राजगिरी, और वहाँ पे एक और द्रोणाचार्य जो थे उनका नाम था रुद्राक राम, रामपुट, ठीक है ना। रुद्राक रामपुट से उनकी क्या हुई, मुलाकात हुई। Gautam got enlightened in the night of Vaishakh Purnima. Gautam जो थे उनको क्या बोलते हैं, इनलाइटमेंट हुआ, मतलब कि उन्हें क्या बोलते हैं, इनलाइटमेंट उनका जब हुआ वो कब हुआ, वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ। After 6 year of continuous meditation, मतलब 6 साल लगातार ध्यान करने से उनका जो क्या हुआ, उन्हें क्या हुआ, एक इनलाइटमेंट, इनलाइटमेंट का फेस उनके लाइफ में आया। वो कहाँ पे, वो कहाँ बैठे थे, बोधि ट्री के नीचे थे, और वो कहाँ पे था, बोध गया में। उनकी उम्र उस समय कितनी थी, 35 साल थी। After the enlightenment, after the enlightenment he was called Buddha. Enlightenment के बाद ही इसे उनको बुद्धा बोला, बोला जाने लगा, ठीक है ना। और इससे पहले उनका नाम क्या था, सिद्धार्थ था। Another name of Buddha, Buddha का दूसरा नाम क्या था, तथागत था। इसका मतलब था whose, whose truth is the knowledge. क्या था, which means whose truth is the knowledge. उनको, उनको और भी कहा जाता था, उनको शाक्य मुनि भी बुलाया जाता due to his birth in Shakya clan. उनको शाक्य मुनि इसलिए बुलाया जाता क्योंकि वो शाक्य क्लैन में क्या थे, क्या कहते हैं, उनका जन्म हुआ था। After enlightenment Gautam Buddha started preaching his opinion. Enlightenment होने के बाद, मतलब उनको जब इनलाइटमेंट हो गया था उनको, ठीक है ना, इनलाइटमेंट के बाद उनको क्या हुआ, गौतम बुद्ध ने अपने प्रीचिंग्स को, ओपिनियन को क्या किया, क्या कहते हैं, फैलाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है ना। मतलब अपने जो, जो उनके ज्ञान उन्हें प्राप्त हुआ था उनको वो फैलाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है ना। From Uruvela Bodh Gaya, from Uruvela Bodh Gaya he reach Rishipatta, Rishipatna, Rishi, Rishipattan, present of Sarnath Varanasi. वो उरुवेला से मतलब चले और पहली बार जो पहुँचे कहाँ पर, ऋषिपट्टन पहुँचे थे। ऋषिपट्टन को आज के समय में सारनाथ कहते हैं, जो कि कहाँ पे है, वाराणसी डिस्ट्रिक्ट में है। There he gave first sermon. उन्होंने पहला सेरमन जो है वो 5 ब्राह्मण सन्यासी को दिया। उनका फर्स्ट सेरमन जो था उसको कहते थे हम लोग धर्मचक्र परिवर्तन। कुछ सिंबल जो हैं बुद्ध, गौतम बुद्ध के लाइफ से एसोसिएटेड है, चलिए आइए उसको डिस्कस करते हैं। तो जो सिंबल्स हैं बुद्धा से रिलेटेड, जो उनके लाइफ पे, लाइफ से उनको डिपिक्ट करती हैं, आइए उनको देखते हैं। जो इवेंट उनका बर्थ है वो लोटस और बुल से रिलेटेड है। ग्रेट डिपार्चर, उसको महाभिनिष्कर्मा कहते हैं। तो जाहिर सी बात है जहाँ से डिपार्चर होगा क्या उससे रिलेटेड हो सकता है, घोड़ा, घोड़ा से डिपार्चर कर गए।
एनलाइटेड मतलब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति मतलब निर्वाण उसको कहते थे। निर्वाण की प्राप्ति कब वहाँ कहाँ हुई? बोधि ट्री के नीचे। उसका डिपिक्शन कैसे लेते हैं? पीपल के पेड़ से, ठीक है। पहला सरमन मतलब पहला बार उन्हें अपना उपदेश दिया, वो उसका क्या, उसका क्या मतलब है? सिंबल व्हील है, ठीक है ना। उसको धर्मचक्र परिवर्तन कहते थे। और डेथ दैट इज कॉल्ड परिनिर्वाण, उसको कहते थे स्तूपा, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, ये एग्जामिनेशन पॉइंट में 110% आने की चांसेस हैं, क्योंकि ये क्या है, गौ-, गौतम बुद्ध जो हैं, गौतम बुद्ध से रिलेटेड हैं। और जानते हैं Buddhism जो चैप्टर है वो UP, UP PCS, UPSC, BPSC, UKPSC, MPPCS और अदर स्टेट एग्जाम में बहुत ज़्यादा, अ, क्या कहते हैं, मात्रा में इसके सवाल को पूछा जाता है, क्योंकि ये एक हमारी क्या है, विरासत है एक तरीके से। Buddhism का हमारा यहाँ से उद्गम हुआ है और हमें क्या इसके बारे में पूरी तरीके से जानकारी होनी चाहिए। इसीलिए Buddhism जो चैप्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये सारे जो इवेंट्स हैं, आ, क्या कहते हैं महात्मा बुद्ध के, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और सिंबल्स इंपॉर्टेंट हैं। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, कृपया इसको नोट डाउन करते हुए चलें। देखिए यही सारे पॉइंट्स हैं और यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, चाहे वो मैच द फॉलोइंग में पूछ सकता है, चाहे स्टेटमेंट बेस में पूछ सकता है। और यही सारे पॉइंट्स को अगर आप कवर करेंगे तो आप, तभी आप दूसरे स्टूडेंट से क्या करेंगे, एक्स्ट्रा एज ले पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। He spend the second, third and fourth year of reign, वो कहाँ पे किए? राजगिरी में किए। बिंबिसार उस समय क्या थे? रूलर ऑफ मगध थे। बिल्ड कराया उन्होंने क्या? बिल्ट अ महा, महाविहार। उन्होंने महाविहार को क्या किया? बिल्ड कराया। उसको क्या कहते थे? वेलान भी कहते थे, वेलावन भी कहते थे, वेलावन कहते थे उनके रेसिडेंस को। Travelling from Rajgiri Buddha, uh, reach कहाँ पे, वहाँ पहुँचे? वैशाली पहुँचे। वो कहाँ पे थी? जिस वैशाली क्या थी? वैशाली की कैपिटल क्या थी? वैशाली, अ, जो थी वो कैपिटल थी किसकी? लिच्छवी की थी, ठीक है ना। ट्रे-, राजगिरी से वो चले और चले पहुँच गए कहाँ पे? वैशाली। और वैशाली, अ, जो, जो थी वो किसकी कैपिटल थी? लिच्छवी की कैपिटल थी। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कृपया इस पर स्टार मार्क्स जरूर लगा लें, ठीक है। ये स्टार मार्क लगाया हूँ मैं, क्या यार, क्या मैं भी पागल हो गया हूँ। चलो ठीक है, जोक सपाट, आगे बढ़ते हैं। Where he spend the fifth year of reign, इन्होंने पाँचवा साल का जो रेन था वहाँ पे स्पेंड किया, कहाँ पे? वैशाली में। Licchavis build the famous Kutagrashala, Kutagrashala जो था लिच्छवियों ने बनवाया इन महावा, Mahavan for his residence. Vaishali's के Vaishali's royal courtesan Amrapali become his disciple. Vaishali की जो रॉयल कोर्टिसियन थी आम्रपाली, उनकी क्या बनी? डिसाइपल बनी। And provide his Amravatika for his residence of, of the Buddhist monk. उन्होंने क्या किया, अम्रवाटिका जो थी वो बुद्धिस्ट मॉन्क को, ठीक है ना। अब in the eighth year of enlightenment, मतलब अपना आठवें साल में इनलाइटमेंट के, गौतम बुद्ध ने परमिट कर दिया वुमेंस को। उसको हम लोग क्या कहते हैं? भिक्षुनी कहते हैं। और म-, आ, मतलब मेंस को क्या कहते हैं? भिक्षुक कहते हैं। इनटू द बुद्ध, बुद्धिस्ट संघ एट कहाँ पे? वैला-, वैशाली, वैशाली जगह पे किए, वैशाली जो जगह है वहाँ पे किए थे। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कृपया ध्यान दें, ठीक है।
On the advice of his beloved disciple of disciple Anand, मतलब उनके जो uh, मतलब बहुत फेवरेट स्टूडेंट्स में देखते आनंद थे, उन्हीं के एडवाइस पे। बुद्धा की जो आंट थी, मतलब उनका जिन जिन्होंने लालन पोषण किया था, उनका नाम था महा महाप्रजापति गौतमी जो थी, उन्होंने उनका लालन पोषण किया था। उन्होंने वही जो पहली महिला थी, उन्होंने बुद्धिस्ट संघ में क्या किया, एंटर किया। देवदत्त जो थे, देवदत्त वो कजिन थे क्या, बुद्धा के, और देवदत्त जो थे वो पहले फॉलोअर थे और पहले ही एनिमी थे बुद्धा के। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, कृपया इसे स्टार मार्क कर लीजिएगा। वही उनके क्या थे, कजिन थे, और वही पहले जो आदमी थे, मतलब पहले व्यक्ति थे जो उनके फॉलोअर बने, और वही उनके पहले, और वही उनके क्या बन गए, एनिमी भी बन गए, ठीक है। अब देखते हैं, he wanted to remove Buddha. वो बुद्धा को क्या कहते थे, बुद्ध, बुद्धिस्ट संघ से क्या करना चाहते थे, रिमूव करना चाहते थे, ठीक है ना। और खुद चाहते थे कि वो बुद्ध के, बुद्ध, बुद्ध संघ के क्या बने, हेड बन जाए, ठीक है ना। But he did not succeed in it. जब आपकी सोच ही नहीं सही है तो आप कैसे सक्सीड करोगे। The most propagated skill of Buddhism was in the Kosal state. The most propagated skill जो थी Buddhism की, वो, वो कहाँ पे थी, कौशल स्टेट में थी। एक वेल्दी बिजनेसमैन था, नेम था क्या, आनंद पिंडक, जो कौशल किंगडम का था, बिकम हिज डिसाइपल, वो उनके क्या बन गए, शिष्य बन गए। एंड डिनोटेड हिज, और उन्होंने डिनोट क्या किया, जीतवाना विहार, जीतवाना विहार फॉर बुद्धिस्ट संघ के लिए जीतवाना विहार को डिनोट कर दिया, डोनेट कर दिया, सॉरी डिनोट नहीं, डोनेट कर दिया। कौशल किंग, कौशल के जो राजा थे प्रसेनजीत, वो उन्होंने खुद बुद्धिस्ट रिलीजन को क्या किया, अडॉप्ट किया अलॉन्ग विथ हिज फैमिली, मतलब अपने परिवार के साथ। और उन्होंने बिल्ड कराया क्या, पुब्बरामा। पुब्बरामा मतलब क्या होता है, पुब्बारामा, सॉरी पुब्बारामा, पुब्बारामा का मतलब क्या है, पूरा राम, पूरा राम विहार फॉर बुद्धिस्ट संघ। Buddha spend his last rainy season कहाँ पे, वैशाली में, वाइल प्रीचिंग Buddhism, ठीक है ना। जब Buddhism का मतलब कि Buddhism का जो स्प्रेड वो कर रहे थे, मतलब अपना ज्ञान को वो क्या कर रहे थे, कहीं पे मतलब कि पढ़ा रहे थे, मतलब प्रीच कर रहे थे, लोगों को पढ़ा रहे थे, तो वो उन्होंने अपना लास्ट रेनी सीजन वैशाली में ही क्या किया, स्पेंड किया। He reached Pava, now he reached Pava, he stayed in Amar Vatika of Chund. और ब्लैक, एक ब्लैक स्मिथ था, उसके वो क्या कहते हैं, अमर वाटिका, जो अमर वाटिका ऑफ चुंड, अमर क्या कहते हैं, उन्होंने ब्लैक स्मिथ था, उसके अमर वाटिका में क्या किए उन्होंने, वहाँ पे ठहरे, मतलब बुद्ध जो थे वहाँ ठहरे, ठीक है। वहाँ पे बुद्ध को उन्होंने शुक्र माधवा, शुक्रा माधवा फूड एक होता है, शुक्र माधवा फूड, उन्होंने क्या कहते हैं, ब्लैक स्मिथ ने क्या किया, उन्होंने उनको दिया कि आप ये लो खाओ, ठीक है ना। और उसी की वजह से उन्होंने क्या हुई, भारी तरीके से रक्त का रिसाव हुआ, मतलब ब्लीडिंग हुई। वो फिर उसके बाद कहाँ आ गए, कुशीनगर आ गए। कुशीनगर को हम क्या कहते हैं, Kushinara. And he gave his last sermon to Subhadda, और उन्होंने अपना लास्ट जो सरमन, जो मतलब लास्ट उपदेश कहाँ पे दिया, किसको दिया, सुभद्र को दिया। और कुशीनगर में ही जो capital, capital of republic mall कहते हैं उसको, उन चार, चार सौ तिरासी बीसी में, और उनकी उम्र उस समय कितनी थी? अस्सी, मतलब अस्सी साल की उम्र में कुशीनगर में चार सौ तिरासी बीसी में गौतम बुद्ध की क्या हो गई? मृत्यु हो गई। और उन बुद्धिस्ट टेक्स्ट में इस इवेंट को क्या कहते थे? महापरिनिर्वाण कहते थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, कृपया इस पर स्टार मार्क ज़रूर लगाएं। एक आपका धर्मचक्र परिवर्तन हो गया, महाभिनिष्कर्मा हो गया, जैसे आपका महापरिनिर्वाण हो गया, ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये पूछ लेगा डिपिक्ट क्या करता है, स्टेटमेंट में भी पूछ सकता है, मैच द कॉलम में पूछ सकता है, नॉर्मली भी पूछ सकता है, तो कृपया इस पर ध्यान देते चलें। सॉरी, बुद्धिस्ट का पहला जो सरमन था उसका नाम हम लोग क्या हम लोग ने पढ़ा था वो क्या था? धर्मचक्र परिवर्तन था। The sermon was related to suffering, the cause of suffering and its solution. मतलब क्या सरमन का क्या मतलब, उस उपदेश का क्या मतलब था? क्या क्या है, हर जगह क्या है? सफरिंग मतलब दुख है, और दुख ही क्या है? उसका सोल्यूशन है, ठीक है ना। दुख ही क्या उसका क्या है? सोल्यूशन है। The concept of eight fold path form the theme of Dharmachakra Parivartan Sutta. और जो उनका जो आठ क्या कहते हैं फोल्ड पाथ था, एट फोल्ड पाथ था, क्या था गौतम बुद्ध का, वो फॉर्म करता है थीम ऑफ धर्म चक्र परिवर्तन सुत्ता। और उसका मतलब क्या होता है? Sermon of turning the wheel of law, मतलब इसी की वजह से क्या होता है, व्हील लॉ ऑफ व्हील को होता है वो के हिसाब से चलता है, ठीक है ना। यही उस एट फोल्ड पाथ का मतलब है, मतलब धर्म चक्र परिवर्तन सुत्ता का मतलब है। जो एट फोल्ड पाथ था और फोर नोबल ट्रुथ थे जो बुद्धा ने दिए थे, वो एक्सेप्टेड किया गया उनके टीनेंट्स के द्वारा बाय ऑल सेक्ट्स। जितने बुद्धिस्ट में सेक्ट्स होते हैं उन्होंने उस चीज़ को क्या किया, एक्सेप्ट किया। आइए दोस्तों उनको, उन चारों सत्य को देखते हैं, चार सत्य जो बुद्धा ने दिए थे वो देखते हैं। वो चार ट्रुथ जो थे, there is suffering, there is the cause of suffering, there is a cessation of suffering, there is a path leading to the cessation of suffering. ये जो चार ट्रुथ थे वो किसने दिए? बुद्धा ने दिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पूछ सकता है कि चार सत्य कौन से है। तो पहला है क्या, there is suffering, there is a cause of suffering, there is a cessation of suffering और there is a path leading to the cessation of suffering, ठीक है। अब देखिए जो हम जो अभी देख रहे थे, जो ये ट्रुथ देख रहे हैं, जो ट्रुथ जो ट्रुथ बुद्धा ने दिए हैं, इसका मतलब क्या होता है हिंदी में, इसको आप अब जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ तो इसका चारों ट्रुथ को क्या कहते हैं, दुख अर्थात संसार समय दुखमय है, ठीक है ना, दुख अर्थात संसार दुखमय है। दूसरा ये कहता है कि दुख दुख समुदाय अर्थात दुखों का कारण भी है, दुख समुदाय अर्थात दुखों का कारण भी है। तीसरा है आपका दुख निरोध अर्थात दुखों का अंत संभव है। और चौथा कहता है दुख निरोध मार्ग अर्थात दुख निरोध क्या कहता है, मार्ग अर्थात दुखों के अंत का एक मार्ग है, ठीक है ना। तो ये जो चार सत्य हैं जो बुद्ध ने दिए हैं, इसको आप लोग याद रखेंगे, ये क्वेश्चन में पूछ सकता है। और फिर यही बात है, ये सारे स्टैटिक पोर्शन तभी याद होंगे जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे, जैसे कि मैंने अपने पूरे पुराने लेक्चर्स में बताया है आप सभी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो द मेन रीज़न, सॉरी एक मिनट, The main reason of spread of Buddhism क्या था, वाज इट्स सिंप्लिसिटी, ठीक है ना। Eight fold path was also called Arya Satya, और जो एट फोल्ड पाथ है उसको हम क्या कहते थे, आर्य सत्य। और जो concept of non violence were simple, और उनका कॉन्सेप्ट क्या था, नॉन वायलेंस था, और बहुत ही सिंपल था and understandable by the common people. और वो जो था नॉर्मल आदमी को भी क्या हो सकती थी, समझ में आ सकती थी। बुद्ध की जो स्प्रेड थी मैसेज, मतलब उनका जो, जो संदेश था वो मैसेज यही था कि सिंपल लैंग्वेज और the language of a common people. Buddha ने अपने मैसेज को बहुत ही सिंपली क्या कहते हैं स्प्रेड किया, सिंपल लैंग्वेज और the language of common people. Buddha did not believe in caste distinction. Buddha जो थे वो कास्ट, कास्ट डिस्टिंक्शन पे बिलीव नहीं करते थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है दोस्तों, ये देखते चलिएगा। The non Brahmins particularly the Dalits were attracted by the simplicity of Buddhism. जो नॉन ब्राह्मण्स थे और जो दलित्स थे वो क्या हुआ, Buddhism की तरफ ज़्यादा बहुत तेज़ी तरीके, बहुत तेज़ी से खींचे चले आए, ठीक है ना। They also follow the missionary concept. उन्होंने मिशनरी, मिशनरी कॉन्सेप्ट को भी क्या किया, फॉलो किया। अब देखिए ये बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ कहाँ पे हुई, पहला, आ, क्या कहते हैं, चार बुद्धिस्ट संगीतियाँ हुई थी। और देखिए इनको टेबुलर फॉर्म में बहुत अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट किया गया है। इनको प्लीज़ प्लीज़ और प्लीज़, क्योंकि इससे क्वेश्चन बनता ही बनता है दोस्तों, इसको बहुत अच्छे तरीके से आपको क्या कहते हैं मेमोराइज करना होगा और समझना होगा कि कहाँ कहाँ बहुत संगीतियाँ हुई और उसके प्लेसेस कौन है, उसके प्रेसिडेंट कौन है, उस समय रूलर कौन था और किस समय हुआ था, वो ज़रूर देखें। चलिए कुछ मैं आपको यहाँ पर ट्रिक भी बताऊँगा और जिस वजह से आपको ये याद करने में आसानी होगा। पहला जो था, आ, क्या कहते हैं, फर्स्ट सेरमन था वो 483 बीसी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था, राजगिरी में हुआ था। कुछ याद आ रहा होगा 483 बीसी। इस समय क्या हुआ, गौतम बुद्ध दुनिया को छोड़ करके महापरिनिर्वाण को क्या हो गया, प्राप्त हो चुके हैं। कहाँ पे, कुशीनगर, जिसको हम कुशीनारा भी कहते हैं। और उस समय उनकी उम्र महज थी 80 साल, ठीक है। ये प्लेस था कहाँ पहला, अ, अ, सरमन हुआ, पहला जो हुआ काउंसिल, सरमन नहीं जिसे कहेंगे काउंसिल, ठीक है। जो पहली बौद्ध संगीति हुई कहाँ पे हुई, राजगिरी में हुई। इसके पर जो क्या कहते हैं प्रेसिडेंट थे, ठीक है ना, वो कौन थे, महाकश्यप थे। और इसके रूलर उस समय कौन थे, अजात शत्रु थे। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एकदम ध्यान से इस चीज़ को देखते चलें। दूसरी जो बौद्ध संगीति हुई वो तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, मतलब 383 बीसी में हुई, वैशाली में। उसका, उसके जो प्रेसिडेंट का नाम था शबकमी नाम था, शबकमी। और उनके रूलर का नाम था कालाशोक। उस समय जो रूलर थे कालाशोक थे। थर्ड जो काउंसिल हुई 247 बीसी में हुई, पाटलिपुत्र में हुई। इसका क्या कहते हैं प्रेसिडेंट थे, आ, मोग-, आ, मोगलीपुत्ता मतलब तीसा, ठीक है ना, मोगलीपुत्तिस, ठीक, ठीक है ना, इसके क्या थे प्रेसिडेंट थे।
सॉरी, उसके जो रूलर थे वो कौन थे? अशोक थे। चौथा जो बौद्ध संगीति हुआ वो पहले शताब्दी में हुआ, वो कहाँ पे? कुंडल वन में हुआ, कुंडल वन में, ठीक है ना, जब प्लेस का नाम था कुंडल वन। और इसके प्रेसिडेंट थे कौन थे? वासुमित्र अश्वघोष थे, ठीक है ना, इसके वाइस प्रेसिडेंट थे। और ये उस समय रूलर कौन थे? कनिष्क ने करवाया था। तो देखिए दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उस समय रूलर्स पूछ लेता है, प्रेसिडेंट पूछ लेता है। अब आप इन लोगों को इन सब में देखिए लगभग लगभग अराउंड हंड्रेड ईयर्स का क्या है डिफरेंस है, ठीक है ना। तो ये याद आपको रहेगा, पहला चार सौ तिरासी, दूसरा तीन सौ तिरासी, तीसरा लगभग सौ साल है, दो सौ सैंतालीस, मतलब थोड़ा ज़्यादा ही है। और जो चौथा भी है वो भी फर्स्ट सेंचुरी एडी में हुआ। अब रूलर्स की बात आ जाते हैं, ठीक है ना, अब प्लेसेस की बात आ जाते हैं। तो प्लेसेस को याद करने के लिए न्यूमोनिक्स आप लोग याद रखेंगे, राज, राजगीर, वैशाली, पाटलिपुत्र और कुंडलवन। रावा पाका, क्या है? रावा पाका, ठीक है ना। रावा पाका से आप लोग या इसको क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। राजगीर पहला, दूसरा वैशाली, तीसरा पाटलिपुत्र, चौथा क्या हो गया कुंडलवन, ठीक है ना। अब इसको याद करके और क्या कहते हैं प्रेसिडेंट को भी, अब प्रेसिडेंट के साथ साथ आप रूलर्स को भी याद कर सकते हैं। अ क अ क, ठीक है, अ क अ क, ठीक है ना, that is Ajatashatru, Kalashoka, Ashoka and Kanishka, ठीक है ना। ये एक न्यूमोनिक्स है याद करने के लिए, एक बहुत सिंपल सा है, आप लोग याद कर लेंगे तो इससे आपके मार्क्स क्या होंगे फेच होने में ईजिली आप लोग उस चीज़ को, क्वेश्चंस को लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने थ्योरी की तरफ, ठीक है ना। First century, those who believed in the tradition faith were are called Sthavir और थेरावादी। जो पहले शताब्दी में उन्होंने बिलीव करते थे ट्रेडिशन फेथ जो उनका था, उसको कहते थे हम लोग स्थिरवादी कहते थे, स्थावीर कहते थे और थेरावादी कहते थे। These we are led by महा महाकच्यान, इसको किसने वो क्या कहते हैं लेड किया, महाकच्यान ने किया। Those who accepted the change are called महा महा महासांघिक, ठीक है ना, महासांघिका कहते थे, जो चाहते थे कि चेंज हो थोड़ा सा। Those who accept the change, जो एक्सेप्ट करते थे चेंज, उसको क्या कहते थे, महासांघिक कहते थे, ठीक है ना। और जो क्या कहते हैं बिलीव करते थे उनके ट्रेडिशनल फेथ में बिलीव करते थे, उसको कहते थे स्थाविर, उसको थेरावादी भी कहते थे। They were led by Mahakashyap, ठीक है ना, जो महासांघिक था वो कौन, they were led by Mahakashyap. In the fourth Buddhist council there was a dominance of the Mahasanghik. Mahasanghik का क्या था, क्या था, क्या कहते हैं, डोमिनेंस था। और महासांघिक कौन होते हैं, जो उनके क्या कहते हैं, those who accept the change, जो एक्सेप्ट चेंज, चेंज करना चाहते हैं उनको महासांघिक कहते थे, ठीक है। The fourth council Held in the region of Kanishka divided Buddhism into two sects. जिस समय चौथी बौद्ध संगीति हुई थी कनिष्क के समय में, उस समय क्या हुआ, जो बुद्ध की काउंसिल थी ना, उसको हम दो सेक्ट में डिवाइड कर दिया गया था, उसी समय डिवाइड कर दिया गया था। उसका एक का नाम था हीनयान, दूसरे का था महायान। जो महायान जो थे वो गौतम बुद्ध के भगवान को जैसा ट्रीट करते थे और and its follower started worship Buddha Buddha thought through ideals. Buddha को उनके आइडियल के थ्रू क्या करते थे, बुद्धा को जो थे, बुद्धा के आइडियल्स को क्या करते थे, ट्रीट करते थे कि वो एक भगवान के तरीके से उनके आइडियल्स को ही वो क्या करते थे, भगवान मानते थे। Gautam Buddha was elevated to the position of God during the period of Kanishka. Kanishka के पीरियड में भगवान को, उनको भगवान के जैसा एक दर्जा प्राप्त हुआ, ठीक है। The fundamental difference between the Hinayana and Mahayana, वो क्या था, सेक्ट Buddhism का क्या था, regarding treating Buddha as a god. भगवान क्या कहते हैं, भगवान बुद्ध को भगवान मानने का ही जो उनका जो, जो सेक्ट था ना, वो दोनों सेक्ट में ये भ-, मतलब भगवान बुद्ध को भगवान मानने के लिए ही, मतलब जो, जो उनका जो वजह था, उसी वजह से उनके सेक्ट को विभाजन हो गया था। एक था हीनयान, एक था महायान, ठीक है ना, वही सेक्ट था, इसीलिए Buddhism का क्या हुआ, Buddhism का विभाजन हुआ, ठीक है ना, बुद्धा को गॉड मानने के चक्कर में, ठीक है। हीनयान जो था बिलीव करता था Buddha as a great man. Hinayana के लोग जो थे बुद्धा को एक महा, महापुरुष समझते थे, where Mahayana start worshipping Buddha through idol treating him as a god. और महायान के लोग जो थे वो बुद्ध को क्या मानते थे, उनके आइडियल्स को क्या मानते थे, भगवान की तरह मानने लगे। सर्वास्त, सर्वास्तिविदा, सर्वस, सर्वास्तिवदा लिटरली मीन्स क्या था, डॉक्ट्रिन दैट ऑल एग्जिस्ट। सर्वास्तिविदीन डिस्क्राइब करता था क्या, complex system in which past, present and future phenomena all to be held to have some form of their own existence, ठीक है। लाइक ऑल बुद्धिस्ट, सर्वास्तिविदीन्स जो थे, सर्वास्तिविदीन्स जो थे considered everything empirical to transist, but they maintain that the, that the dharma factor are ex-, uh, eternally exist realities, ठीक है। जैसे कि क्या था, इम्परमानेंस, उसको क्या कहते थे, अनित्य कहते थे। Is also the essential doctrine and a part of three marks of existence of Buddhism, ठीक है ना। The doctrine was present, uh, presented in Buddha himself, कि वो क्या था, the doctrine asserts that all of conditioned existence without exception is transient, invan-, uh, invanescent, invanescent और inconsist-, uh, inconsistent, ठीक है ना, inconstant, uh, inconstant, inconsistent नहीं, inconstant. The impermanence, the impermanence of a source is a source of दुख, that is suffering. जो impermanence था वो किसका सुख था, uh, सोर्स था, दुख का सोर्स था।
Nagarjuna primary contribution to Buddhist philosophy वो क्या था? Was use of concept of शून्यता और डॉक्ट्रिन ऑफ वॉइड। जो नागार्जुन का जो प्राइमरी कंट्रीब्यूशन था बुद्धिस्ट फिलोसफी में वो क्या था? कॉन्सेप्ट उनका क्या था? शून्यता के ऊपर डिपेंड था। उसका मतलब था doctrine of void. The famous literary work Madhyamika Karika, Madhyamika Karika जो था उनका फेमस लिटरेरी वर्क था। Provide ones of Nagarjuna one, uh, most famous quotation on emptiness और कोराइजिंग। ये क्या कहते हैं, अ, माध्यमिका कारिका जो था किसने दिया था? नागार्जुन का। ये क्या था? बहुत फेमस कोटेशन था, किसके ऊपर? शून्यता के ऊपर दिया था। Nagarjuna was the eminent personality in the court of Kanishka. Nagarjuna कौन थे? कनिष्क के क्या कहते हैं कोर्ट में बहुत बड़े एक एमिनेंट पर्सनालिटी थे। वेनसांग, वेनसांग जो था called him one of the world's four great guiding power. In the book of Madhyamika Karika he has discussed the theory of relativity. उन्होंने माध्यमिक कारिका में ही उन्होंने डिस्कस किया था थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। किसने? वॉन सॉन्ग ने। He is also known as the Indian Einstein. उनको क्या कहते थे? इंडियन आइंस्टाइन कहते थे। According to Chinese mythology Nagarjuna, Nagarjuna travel to China and preached Buddhism. Nagarjuna, Nagarjuna जो थे उन ऐसा, अ, चाइनीज मैथोलॉजी में माना गया है कि नागार्जुन जो थे वो ट्रेवल किए चाइना और Buddhism को क्या किया, वहाँ पे पढ़ाया लोगों को। Maitreya has, uh, has been called future Buddha. Maitreya को ही क्या कहा गया, उनको फ्यूचर बुद्धा कहा गया, ठीक है ना। मैत्रेय को क्या कहा गया, future, future Buddha in Buddhist tradition. Padmapani और lotus bearer is one of the most important epithet of Avalokiteshvara, the Bodhisattva of infinite compassion, ठीक है ना। This superbly model the sculpture stand in the Tribhanga और trident pose. A bodhisattva is a living being sattva who aspire to enlightenment bodhi. और bodhisattva is a is being is living being sattva, ठीक है ना। आप समझ रहे होंगे, इसको कुछ ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं, ये नॉर्मल भाषा है, ठीक है ना। Bodhisattva is living being sattva who aspire to enlightenment bodhi, ठीक है ना, enlightenment of bodhi and carries out its altruistic practice, ठीक है ना। The Buddhist ideals is central to Mahayana Buddhist tradition, ठीक है। The Bodhisattva's ideal is central to the Mahayana Buddhist tradition as the individual who seeks enlightenment both for himself और हरसेल्फ और फॉर अदर्स, ठीक है। अब आ जाते हैं आगे, पढ़ते हैं क्या है। In order to preach the doctrine of Buddhism the Buddhist compiled a new type of literature, उसको कहते थे हम Tripitaka. That can be divided into three categories. पहला है सुत्त पिटक, दूसरा विनय पिटक, तीसरा अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक का कहने का मतलब था contain the saying of and teaching of the Buddha. Vinaya Pitaka का मतलब था rules to be observe by the member of Sangha. Abhidhamma Pitaka का मतलब था present the philosophical exposition of dharma, Dhamma, ठीक है ना। The Abhidhamma Pitaka consist of seven book. Abhidhamma Pitaka था वो सात बुक से क्या कहते हैं कंसिस्ट था। क्या था? यमका, पथाना, का, काठवाटू और पुंगल, अ, पुंगलपंटी, पुंग, अ, पुग्गलपंती, धातु कथा, विभांगा और धमसांगनी, धमसांगनी, ठीक है ना। The religious of text of Buddhist in which the theories of, of previous birth of Gautam Buddha was compiled, मतलब उनके बर्थ से रिलेटेड जो भी जितनी भी स्टोरीज थी वो किसमें थी, जातका में थी, जातका स्टोरीज में थी। It is written in Pali language, किसी किसमें लिखी थी, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पाली लैंग्वेज में लिखी हुई थी। इन भूमि स्पर्श मुद्रा, भूमि स्पर्श मुद्रा में क्या गया, बुद्धि, अ, बोधा, अ, Buddha is seen seated of his right hand, ठीक है ना, as a pendant over right knee reaching towards the ground with the palm inward while touching the lotus throne. In the mean, uh, in the meantime the left hand can be seen with the palm upright in his lap. This gesture represents the moment of the Buddha's awakening as he claims the earth is my witness, his enlightenment just before he realized. मतलब जब उनको एनलाइटमेंट का, जब उनको लगा कि एनलाइटमेंट होने हो गया हमारा, तो उ-, भाई, भा-, जो उन्होंने क्या किया, भूमि स्पर्श मुद्रा करके अर्थ को साक्षी मान के बताया कि क्या कहते हैं, ये अर्थ जो है वो मेरी विटनेस है कि मैं एनलाइटेंड हो चुका है। तब उनको रियलाइज हुआ कि मैं एनलाइटमेंट हो गया हूँ। It is believed that demon Mara try to frighten him with the armies of demon which represent the defeat of Mara and his demonic army of by Buddha, ठीक है ना। During the Buddhist period some of the most important centres of learning in India, वो कौन कौन सी थी, नालंदा, विक्रमशिला थी और वल्लभी थी। ये centre of learning were not only popular among the different janpad from the student came from learning but also attracted stud-, attracted student from abroad, that is China, Japan, Tibet and other countries of Southeast Asia. Some of the educational centers like Takshila, Nalanda enjoyed the status of university. Nalanda was the main center for the education of Mahamayan, Mahayana Buddhism and Vallabhi for Hinayana Buddhism. Vikrashila, Vikramshila Mahavira was established by Pala King Dharmapal. Vikram, Vikramshila जो था महावीर का, वो किसने एस्टेब्लिश किया था? महा-, अम, Vikramshila Mahavira was establish by a Pala king Dharmapala के द्वारा, ठीक है। He was constructed temple and monastery here, ठीक है ना। उन्होंने वहाँ पे क्या किया, कंस्ट्रक्शन कराया टेम्पल और मोनेस्ट्री का। The university of Nalanda came into existence during the Gupta period, जो ठीक है ना। तो university of Nalanda came into the existence during the Gupta period. Mahayana क्या था, महायान क्या था, literally means great vehicle. Buddha is considered a god, Mahayana ये कहता था। It believes in the soul and rebirth. वो उनका क्या था, वो किसके बिलीव करते थे, सोल और रीबर्थ में बिलीव करते थे। उनकी जो फिलोसफी, उनकी वो एम्फसाइज किया क्या, फिलोन्थ्रोपी एंड सर्विसेज। उनका ऑब्जेक्टिव क्या था, वेलफेयर ऑफ ऑल काइंड। उनके प्रिंसिपल क्या थे, सिंपल और एक्सेसिबल थे। In this the importance is given to the common devotees along with the monk, ठीक है। <coughs> सॉरी, अब आ गया हीनयान। क्या डिफरेंस था दोनों में?
ठीक है ना। अब ये हीनयान के बारे में भी हम देख लेंगे क्योंकि ये तो दूसरे स्लाइड में है, बट चलिए डिस्कस कर रहे हैं, डिफ्रेंशिएट करना है तो कोई बात नहीं, कर ही देते हैं। Hinayana literally means the lesser vehicle, उसको लेसर व्हीकल कहते थे। महात्मा गा-, बुद्ध को कंसीडर करते थे कि ये ग्रेट मैन, और वो क्या कहते थे, भगवान मानते थे। This is individualistic religion. According to this every person should get salvation through his own effort. हर आदमी अपने तरफ से ही साल्वेशन को पा सकता है। It does not believe in the idol worship and devotion. ये आइडियल वर्शिप और डिवोशन में क्या करते थे, बिलीव नहीं करते थे। इट्स वे ऑफ वर्शिप, ये क्या है, वे ऑफ वर्शिप है, is very strict and it's follow the monk life, ठीक है ना। It's aim to attain arahat, इसका एम क्या था, अराहत को अटेन करना। Its major sects were Vaibhashika and Sautra, Sautrantika, ठीक है ना। सौत्रांतिका, सौत्रंत, सौत्रांतिका और वैभाषिका क्या था, इसके मेजर सेक्ट्स थे। चलिए, इनिशियली कुमार गुप्त जो थे, फर्स्ट ने डिनोशन, उन्होंने क्या किया, डोनेशन किया to Nalanda Buddhist Vihar and afterward Buddhagupta, Tathagupta and Nava Nalanda and Baladitya was donated to his vihar. उन्होंने अपने अपने विहार को क्या किया, डोनेट किया, डोनेट किया। नव, नव, Nav Nalanda Mahavira, Mahavihara is a modern center of Buddhist study which was established by the Bihar government in Nalanda in the year of 1951. Odantapuri क्या था, was also called उद, उड़ानपुरा, उसको उदंतपुरी को क्या कहते थे, उड़ा, Udantapura was a prominent education center of ancient India. It was situated in Magadh, now Bihar, India. It was established by Pala Emperor Gopal first. Gopal first ने उदंतपुरी यूनिवर्सिटी की क्या की नींव रखी, मतलब उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट कराया। चैत्य लिटरली मीन्स क्या मतलब था, रिलेटेड टू चिता, चित्त से रिलेटेड को चैत्य को कहते थे चित्त, ठीक है ना, और किससे रिलेटेड है, चित्त से। Samadhis were built on the ground after the burial of dead body. They are initially called chaitya or stupa. In this samadhis, residue of great man was kept safe. Therefore, chaitya become a center of worship. The houses built near the monastery of और चैत्यगृह, इसको क्या कहते थे हम, विहार। सॉरी, <clears throat> थोड़ी तबीयत मेरी सही नहीं है तो गला इसलिए बैठा हुआ है, इसलिए माफ़ी चाहता हूँ। The house built near the monastery, जो हाउसेस जो थे मोनेस्ट्री के आसपास जो बनाए जाते थे उनको क्या कहते थे, चैत्यगृह, उसी को क्या कहते थे हम, विहार, ठीक है। The word stupa has been first used, has been has been used for the first time in Rigveda. Stupa का जो पहली बार जो वर्णन हुआ है वो कहाँ हुआ है, ऋग्वेद में हुआ है। ऋग्वेद का जो टेक्स्ट था, stupa means Tree stem. ऋग्वेद में स्तूपा का मतलब क्या था? Tree stem. Rigveda refers to the stupa raised to the king Varun above the forest in a place where, uh, having no foundation. Anything that is raised on the ground like a heap pile uh, might have been known as stupa. The stupa at Bodh Gaya is related to the enlightenment of Buddha. Buddha. Stupa of Bodh Gaya, जो बोध गया में जो स्तूपा है वो उस समय क्या उसके किससे रिलेटेड है? वो बुद्धा के एनलाइटमेंट से रिलेटेड है। Sanchi stupa is not related to any episode of Buddha's life. In this stupa the remains of Buddha और his chief disciple were kept, मतलब उनके राख रखा गया, ठीक है। So they become the main centre of the devotion and worship of the Buddhas. Stupa has four type. शारीरिक body stupa, body, body stupa, body stupa, परि, परिभौगिक स्तूपा, उद्देशिक स्तूपा मतलब ऑब्जेक्टिव होगा उसका, और एक है पूजारत स्तूपा मतलब वर्शिपिंग स्तूपा होगा। Gautam Buddha is also known as the light of Asia, is very important line, you must know about that. The book Light of Asia on the life of Gautam Buddha was written by Edwin Arnold. Edwin Arnold ने ही लिखा है लाइट ऑफ एशिया। वो किसको डिपिक्ट करता है? लाइफ ऑफ गौतम बुद्धा को। Mahaparinirvana temple is located in Kushinagar district of Uttar Pradesh. Statue of Lord Buddha at the temple was obtained in excavation of 1876 AD. The statue of Lord Buddha is six hundred, 6.10 meter high in the temple and is placed in a lying pose. The idol reflect of the, uh, period of, uh, period when Lord Buddha, uh, at the age of 80 left his, uh, earthly body and become free from the bondage of death, that is uh, Parinivaran. Uh, ठीक है ना, ये इसे कहते हैं परिनिर्वाण। उनका जो आइडियल था, uh, वो तो ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बुद्धा के कुछ टेक्स्ट और उनके ऑथर्स, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी मच इंपॉर्टेंट। प्लीज़ इसको मेमोराइज़ कीजिएगा, और इसको मेमोराइज़ करने का एक ही तरीका है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा लगा लो। मिलिंद पानो, इसको कहते हैं नागसेन कहते थे। इसके ऑथर का नाम क्या था? नागसेन। टेक्स्ट का नाम क्या था? मिलिंद पानो। एक था बुद्ध चरित, उसको कहते थे सौदरांद, सौदरंद, सौदर आनंद, सौदर आनंद उसको कहते थे, अश्वघोष ने लिखा था। मध्यमिक कका, काकारिका, काकारिका वो किसने लिखा था? नागार्जुन ने। माध्यमिक काकारिका लिखा था नागार्जुन ने, अभी हम लोग पढ़ा था। विशु दिमागा, विशु दिमागा जो था वो बुद्ध घोष ने लिखा था। और अभिधम्म कोश किसने लिखा था? वासुबंधु, वासुबंधु ने लिखा था। म-, आ, बहुत अच्छे तरीके से हमारा जो थ्योरी का पार्ट है वो अब कंप्लीट हो चुका है Buddhism का। आशा करता हूँ आप लोगों को ये बहुत अच्छा पार्ट लगा होगा थ्योरी का। अब इसके साथ हम लोग mcq अब प्रैक्टिस करेंगे Buddhism का, ठीक है ना। देखिए दोस्तों, ये जो थ्योरीज हैं वो मैं बार बार आपसे यही कहता हूँ कि एक बार में नहीं समझ में आती हैं, ठीक है ना। इसके लिए आप लोगों को स्टैंडर्ड, अ, रिसोर्स को ज़रूर फॉलो करना होगा, जो कि मैंने रिसोर्स लिस्ट आप लोगों को अभी कुछ दिन पहले प्रोवाइड कराई थी, तो उस रिसोर्स पे ज़रूर गो थ्रू होइए।
थ्योरी को वहाँ से देखते रहिए और साथ ही साथ ये जो हम मैं आपको थ्योरी पढ़ा रहा हूँ इस पर भी एकदम प्रॉपर ध्यान देते रहिए। और इसको बार बार रिवाइज़ करने से क्या होगा कि आपके जो नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जो होंगे ना लगने के, सही होने के चांसेस क्या होंगे, बढ़ जाएंगे। इसलिए इस जो मैं आपको लेक्चर प्रोवाइड कर रहा हूँ उसको बार बार रिवाइज़ करें, एंड टाइम्स रिवाइज़ करें, क्योंकि एग्जाम में जितना ज़्यादा आप रिवाइज़ करके जाएंगे और जितना अच्छे से करेंगे, और ये जितना नंबर ऑफ क्वेश्चन ghatna chakra का मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ उसको गो थ्रू हूँ, क्योंकि यही से आपको पता चलेगा कि एग्ज़ाम की डिमांड क्या है। और उसके बाद जब आप एम्पल नंबर ऑफ टेस्ट लगाएंगे वेरियस कोचिंग की, आप कहिएगा तो मैं आपको प्रोवाइड भी कराऊंगा और आपके साथ सॉल्व भी आपके साथ करूंगा और आपको सॉल्व भी करवाऊंगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ठीक है ना। आप लोग ज़रूर इसको क्या कहते हैं, थ्योरी को बार बार रिवाइज़ करें ताकि आपका जो बेस हो वो मजबूत हो सके। चलिए ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं Buddhism का क्या कहते हैं mcq, ठीक है ना। अब हम Buddhism का mcq स्टार्ट करने जा रहे हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। When was Gautam Buddha born, कब उनका हुआ था? 563 बीसी में वो क्या हुए थे, उनका जन्म हुआ था गौतम बुद्ध का, ठीक है। कहाँ हुआ था बताइए आप लोग, कहाँ हुआ था? उनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में। किस आ, किस क्लैन में हुआ था? शाक्या क्लैन में हुआ था, ठीक है। चलिए सेकंड क्या है, which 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 of the event of Buddha's life is given as Mahabhinishkarma, वो जब डिपार्चर करते हैं अपने होम से उसी कहते हैं, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। गौतम बुद्ध के माँ का नाम क्या था? Gautam Buddha mother from was from which clan, अच्छा किस क्लैन से रिलेटेड थी? वो कोलियन क्लैन से रिलेटेड थी, ठीक है। और उनका ना, माता का क्या नाम था? माँ, उन, उनकी माँ का नाम का क्या था? गौतम बुद्ध के माता जी का नाम क्या था? महादेवी नाम था, याद रखेंगे आप लोग। Gautam Buddha was born at, कहाँ पे उनका जन्म हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। Which of this another name of Buddha, क्या नाम था उनका, दूसरा नाम क्या था? पार्थ था नहीं, मिहिर था नहीं, परचना था नहीं, गुडकेश था नहीं, तो नाम क्या था उनका ये बताइए आप लोग खुद बताइएगा कि बुद्ध को और हम क्या कहते थे। बुद्ध को हम लोग क्या कहते थे? शाक्य मुनि भी कहते थे। क्यों शाक्य मुनि कहते थे? क्योंकि वो शाक्या क्लैन में जन्म उनका हुआ था। उनको और भी कहा जाता था, एक और भी गौतम बुद्ध को एक और नाम से जाना जाना जाता है, वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। From which inscription of the following dynasty Lumbini was known as the Buddha's birth place. कौन से इंस्क्रिप्शन से ये पता किया है डायनेस्टी के कि लुम्बिनी जो है वो बुद्धा का बर्थ प्लेस, वो क्या है? मौर्यन डायनेस्टी से पता चलता है। From the Mauryan dynasty emperor Ashoka reign रुमेंडिया पिलर जो इंस्क्रिप्शन है, रुमेंडिया पिलर इंस्क्रिप्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, ये जरूर पॉइंट देखिए, ये क्वेश्चन बन सकता है। रुमेंड, रुमेंडई जो पिलर इंस्क्रिप्शन है उससे पता चलता है कि लुम्बनी जो प्लेस है, बर्थ प्लेस है किसका, गौतम बुद्ध का, ठीक है ना। According to the inscription of the king Ashoka came here Lumbini in the year, in the twentieth year of the coronation and the worship of and the worship the place where Shakya Muni was born. देखिए शाक्य मुनि किसको कहते थे, गौतम बुद्ध को कहते थे। In addition to that he is also exempted Lumbini from the tax, tax as it was the birth place of Gautam Buddha. तो अशोका ने क्या किया, अशोका के जो क्या कहते हैं एक पिलर था, पिलर इंस्क्रिप्शन, उसको कहते थे रुमेंडई। रुमेंडई से ही पता चलता है कि वो जो मौर्यन डायनेस्टी का है उससे पता चलता है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, कहाँ हुआ था, लुम्बनी में हुआ था। और लुम्बनी उसी टेक्स्ट में ये भी लिखा गया था, मतलब कि उसी पिलर में ये भी लिखा गया था कि गौतम बुद्ध की जो जन्मस्थली है लुम्बनी, उसको हम लोग टैक्स फ्री कर, वो टैक्स फ्री कर दिए थे। Now come to question number 7, which one of the following inscription of Ashoka confirm the tradition of Gautam Buddha was born in Lumbini? वो कौन सा, रुमेंडई पिलर इंस्क्रिप्शन अभी हम लोग ने ऊपर देखा। Now to come to the question number 8, the inscription, uh, of which one of the following kings gives the information that Shakyamuni Buddha was born in Lumbini? That is Ashok. We have already seen that. Question number 9, where did Mahatma Buddha Mahaparinirvana takes place? That is in Kushinagar, also known as Kushinara. आप लोग जरूर देखिएगा, ऊपर पढ़ाया आप लोगों को। <coughs> Sorry, Buddha attend Mahaparinirvana in the republic of the, कहाँ पे हुआ था, मल्लास, ठीक है ना। मल्लास जो था उनके रिपब्लिक में उनको क्या कहते हैं, वो किसकी कैपिटल था, रिपब्लिक ऑफ मल्स, ठीक है ना, capital of republic of Mallas. Kushinara क्या था, कैपिटल रिपब्लिक ऑफ मल्ल के वो कैपिटल था, ठीक है ना। इसीलिए ये पूछ रहा है बुद्धा जो, बुद्धा जो थे महापरिनिर्वाण का जो उनका हुआ जब, वो किसकी रिपब्लिक थी, वो मल्ल राजधानी की, मतलब मल्ल के राजधानी में उनका हुआ था, ठीक है ना। ग्यारहवां क्वेश्चन है क्या, Gautam Buddha attend the Mahaparinirvana in the kingdom of Malla, वो भी आसान क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे आते हैं, Gautam Buddha attend nirvana at the place of, nirvana उनको कहाँ मिला था, निर्वाणा उनको मिला था बोध गया में, ठीक है ना। बोध गया कहीं है, अब बोध गया नहीं है तो बोध गया नहीं है तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। अच्छा बोध गया में था तो किस पेड़ के नीचे था, आप लोग कमेंट सेक्शन में भी आंसर मुझे दीजिएगा। Now come to question number 13, Mahaparinirvana temple is located at, Mahaparinirvana temple कहाँ है, कुशीनगर में है, ठीक है ना, याद रखिएगा। यह कुशीनगर कहाँ है, उत्तर प्रदेश में है, जो कि कसिया गांव के पास है। Which one of the following kingdom were associate with the life of Buddha, कौन सा जो फॉलोइंग जो किंगडम है जो एसोसिएट था लाइफ ऑफ बुद्धा के, ठीक है ना, लाइफ, बुद्धा के लाइफ से एसोसिएटेड था। तो अवंती था, गांधारा था, कि कोसला था, कि मगध था। मगध तो था ही, तो मगध जहाँ जहाँ था तो मगध सही है, तो वहाँ पे फोर्थ ऑप्शन नहीं है, तो ये हो गया आपका गलत। कौशल भी था, कौशल भी था, तो कौशल आपका क्या है, तो इस हिसाब से आपका कौशल था, तो ये ऑप्शन क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। तो सी और डी में क्या हो गया, ऑप्शन हो गया। चलिए आगे इसका ऑप्शन देखते हैं। From the given kingdom Gautam Buddha was associated with Kosala and Magadh kingdom. Kosala और मगध किंगडम से क्या थे, एसोसिएटेड थे, ठीक है। He visited these two kingdom to propagate his teaching. ये दो किंगडम, ये दोनों किंगडम में इसलिए गए थे क्योंकि अपने वो प्रीचिंग्स को क्या करें, क्या कहते हैं, फैला सकें, ठीक है। Now come to question number 15, who was the last person to get enlightenment from the Gautam Buddha? Last person कौन था, वो कौन था, सुबद था, सुबद था, ठीक है ना। जहाँ पे क्या था, वहाँ पे उन्होंने, अ, वो क्या कहते हैं, फूड खाया था ब्लैक स्मिथ से, याद कीजिएगा दोस्तों, वही फूड पॉइजनिंग उनको हो गया था। देखिए देखते हैं, Gautam Buddha in his last year, Gautam Buddha in his last year went to, went to his disciple named as Chund at Pava. Chund, उसका नाम क्या था, चुंड। वो कहाँ पे रहता था, पावा में। Where he suffering from food poisoning after eating the pork offered by Chund. उन्होंने वो मतलब पोर्क उनको ऑफर किया, किसने, चुंड ने ऑफर किया। Then he went to Kushinara, capital of city of Mallas kingdom, where he give as last sermon to, किसको दिया, सुबध को दिया। And finally attend to Mahaparinirvana at Kushinagar. उन्होंने सुबध को क्या किया, आखिरी उपदेश दे करके महापरिनिर्वाण को प्राप्त हो गए, ठीक है ना, याद रखिएगा। Who amongst the following was the last person to converted by the Buddha? वो कौन था, सुबध था। ये आप लोग अभी देख चुके हैं answer. Now come to question number 17. The ruler of, uh, Suvra, uh, Su-, uh, Suvran Bhami, Bhumi, Suvran Bhumi, Bhumi, who founded a Buddhist monastery at Nalanda and requested Devpal through his ambassador to give 5 village for its maintenance. वो कौन था, बालपुत्र देव थे। वो जो रू-, यही रू-, बालपुत्र देव जो रूलर थे, उन्होंने सुरभामी को, अ, जो, अ, उन्होंने क्या कहते हैं, दे दिया था, मतलब एक तरीके से मेंटेनेंस के लिए आप, आपको दे दिया था। आइए इसको देख लेते हैं। Balputra Dev was the ruler of Survabhami, ठीक है ना, सुरवन भामी। उन्होंने क्या किया, फाउंड किया था बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री, उन्होंने फाउंड किया था, जैसे मैं अभी आपको बता रहा था, at Nalanda, and requested Devpal through his ambassador to grant 5 village for his maintenance, ठीक है ना, 5 विलेज उनको क्या दिया, मेंटेनेंस के लिए दे दिया। Now come to question number 18, where did Buddha reside during the last rainy season? Last rainy season उन्होंने कहाँ पे बिताया था, वैशाली में बिताया था। Now come to question number 19, which of the following, uh, describe the best concept of nirvana in Buddhism? वो क्या था, extinction of flame of desire, ठीक है ना, निर्वाण क्या था, extinction of flame of desire.
Buddhism consider desire as the cause of all pain. जो आदमी का इच्छा है ना, वही आदमी का क्या है, सबसे बड़ा दुख है। यही बुद्धा ने Buddhism कंसीडर करता है। The state of nirvana in Buddhism is considered as a state which is free from the desire, pain, pleasure etcetera. जो सबसे क्या है, अछूता हो जाता है, ना वो डिजायर में रहता, ना पेन में रहता, ना प्लेजर में रहता। The literal meaning of the word nirvana is blown out and it can be seen as the state of extinction of the flame of the desire. उस समय क्या होता है, इच्छा शक्ति, इच्छा से क्या होता है, खत्म हो जाता है, इच्छा खत्म हो जाता है, किसी चीज़ की इच्छा खत्म हो जाएगी, आपको दर्द खत्म हो जाएगा, उल्लास खत्म हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा, आदमी एकदम निर्वाण के स्टेट में पहुंच जाता है। Who was alarm, Alara Kalam, Alara Kalam कौन थे? वो कौन थे? बुद्धा के क्या थे? टीचर थे, ठीक है ना। अलार कलाम ये पहले टीचर भी थे। At which did Mahatma Gandhi give his first Dharmachakra Parivartan? कहाँ दिए थे? सारनाथ, जो अभी कहाँ है? वाराणसी में है, स्थित है। Now to come to question number 22, where did Buddha preach his first sermon? Sarnath, very easy question. Who gave his first sermon in Sarnath? Who gave his first sermon in Sarnath? कौन दिए थे? महात्मा बुद्ध ने दिया था। C is the correct answer. Now come to question number 24. Gautam Buddha gave his first sermon at, कहाँ दिए थे? सारनाथ में दिए थे। In Buddhist text Dharmachakra Parivartan is known as, Dharmachakra परिवर्तन, परिवर्तन क्या होता है? ये पहला सरमन था, कहाँ पे दिए थे? सारनाथ में दिए थे। धर्मचक्र परिवर्तन पहला परफॉर्म कहाँ क्या किया गया था? सारनाथ में किया गया था। गौतम बुद्ध ने मैक्सिमम सरमन कहाँ पे दिया था? वो श्रावस्ती में दिया था। ये याद रखिएगा आप लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने की बहुत संभावना है। Which philosophy accepted Triratna? Buddhism philosophy accepted Triratna. उनके तीन ज्वेल थे, कौन थे वो तीन ज्वेल? कौन कौन से थे बुद्धा के? ठीक है ना, आप लोग क्या कहते हैं बताइए। बुद्ध, धम्म और संघ, ठीक है ना, बुद्धा, धम्म और संघ जो है ये आपके तीन ज्वेल्स थे। What does Triratna means the in Buddhism? उसका क्या मतलब है? बुद्ध, धम्म और संघ जो था यही त्रिरत्न का मतलब था। Buddha was visited Kaushambi during the reign of, region of कौन था? उदयन, ठीक है ना। महात्मा गांधी, अ, महात्मा बुद्धा, गांधी ने भैया, <laughs> Mahatma Buddha visited Kaushambi during the region of king Udayan, ठीक है ना। It was the ninth resting place under the influence of Pippala Bharadwaj. Udayan turn to Buddhism, Udayan भी ट-, Buddhism में क्या हो गया? टर्न हो गया। एंड डिनोटेड घोषित राम विहार टू भिक्षु संघ। उदयन भी क्या हो गया? टर्न हो गया Buddhism में, और उन्होंने घोषित राम विहार किसको दे दिया? बुद्धिस्ट संघ को दे दिया।
फर्स्ट बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस जो था बुद्ध, बुद्ध के, अ, क्या कहते हैं डेथ के बाद, वो कहाँ, उसके प्रेसिडेंट कौन थे? अभी पढ़ा है महाकश्यप थे। ना question come to question number 32, who among the following conducted the first Buddhism council? किसने करा, कराया था? अभी बताया है महाकश्यप ने कराया था। Now come to question number 33, Saptaparni cave is situated it in. Saptaparni cave जो है, सप्तपर्णी केव वो किससे सिचुएटेड है, कहाँ पे है सिचुएटेड है? राजगिरी से में। Now come to question number 34, who among the following presided over the Buddhist council held in the region of Kanishka at Kashmir? वो कौन था आपका? वासुमित्र थे, ठीक है ना। अभी हम लोगों ने अभी ऊपर देखा है किसमें, वो बॉक्स में, ठीक है ना। उस बॉक्स को अच्छे से याद रखिएगा आप लोग। Which of the following ruler convened the fourth Buddhist council? वो कौन था? कनिष्क था, ठीक है। Mahayana sect and Buddhism emerge during the reign of, वो किसके था? कनिष्क के रिजाइन में हुआ था। वहीं से महायान और, अ, हीनयान का सेक्ट क्या था, बद, अ, क्या कहते हैं, बट गया था। किस बिहाफ पे बटा था? वो बुद्ध को भगवान के दर्जा को लेकर के बटा था, याद रखिएगा दोस्तों। Now come to question number 37, Buddhist council during the reign of Kanishka was held at, कहाँ पे था? वो कश्मीर में था, ठीक है ना। उसको कौन, कौन सी जगह था? कुंडलवन था, याद रखिएगा दोस्तों। Fourth Buddhist council was held in Kashmir during the reign of which king? Kanishka था, ठीक है, very easy question. Fourth Buddhist council was held during the reign of Kanishka. Fourth Buddhist council was held in the following places, कहाँ कहाँ हुआ? Arrange the chronological order by code of below, ठीक है ना। सबसे पहले कहाँ हुआ, फिर क्या होता है, रावा पाका मैंने आपको बताया था, रावा पाका, रा से राजगिरी मतलब पहला, वी से वैशाली मतलब दूसरा, पा मतलब पाटलिपुत्र तीसरा, और का मतलब कुंडलवन, दैट इज चौथा। कुंडलवन कहाँ है? वो है श्रीनगर में। इसके इस समय राजा कौन था? कनिष्क, याद रखिएगा दोस्तों। तो इस हिसाब से क्या हो गया, ऑप्शन आपका वन, अ, मतलब two one three, अ, four three, two one four three, हाँ, D option is the correct answer. Second Buddhist council जो था वो कहाँ पे हुआ था? रावापाका, याद रखिएगा वैशाली में होगा। ये जो ट्रिक आपको बताया है उसको आप लगाइएगा, आराम से सवाल होंगे। और जिस तरीके से पढ़ा है आपको बहुत उम्दे तरीके से, उसको बस फॉलो करना, एक क्वेश्चन गलत नहीं होगा Buddhism, मैं इसके गारंटी देता हूँ, ठीक है ना। बस ये है, वीडियो को कई बार फॉलो कीजिए, मतलब देखिए उसको N number of multiple time देखिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर की ताकि उनको भी फ़ायदा हो। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं। Where was the third Buddhist council held? तीसरा जो बुद्धिस्ट काउंसिल है वो कहाँ पे हेल्ड हुआ? पाटलिपुत्र में हुआ। ये देखिए bpsc में आया हुआ सवाल है, आपके सामने ही साक्ष्य है। प्र-, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। देखिए ये प्रत्यक्ष, देखिए ये प्रमाण है आपके सामने, ठीक है, ये आपके सामने प्रत्यक्ष है सवाल। The first Buddhist council was held during the reign of, अ क अ क बताया था, अजात शत्रु, याद रखिएगा।
The first Buddhist council was held in which of the following cities? कहाँ हुआ था? राजगीर में हुआ था, उसको राजगिरी कहते हैं, ठीक है, Ravapaka. Second Buddhist council was organised by अ का अ का का मतलब Kalashoka, that is the correct answer. Four important Buddhist events life related to court, अब उनके बताए थे बर्थ किससे रिलेटेड था, बर्थ उनका कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। इनलाइटेंड कहाँ हुए थे? बुद्ध, बोधगया में हुए थे। फर्स्ट प्रीचिंग सारनाथ, डेथ कहाँ था? कुशीनगर। उस हिसाब से ऑप्शन देख लीजिए, C is the correct answer. Now come to question number 47, which event of Buddha, Buddha, Buddha's life is represented by wheel with deer in art, Indian art? वो कौन सा है? First preaching, that is known as Dharmachakra Parivartan, ठीक है ना। वो कहाँ भी दिया था पहला सरमन? सारनाथ में दिया था, जो कि वाराणसी में है। ये साइन है और उनके कुछ मीनिंग्स हैं। देखिए मैंने बताया था, देखिए सवाल आ भी गया है यूपीपीसीएस 2005 के मेंस में, इस साल हो सकता है bpsc में भी आ जाए। बर्थ क्या है? लोटस से रिलेटेड है। पहला सरमन धर्मचक्र परिवर्तन, एनलाइटमेंट बोधि ट्री के नीचे, दैट इज पीपल, और ग्रेट डिपार्चर हॉर्स के साथ, ठीक है ना। तो D is the correct answer. Karmapa Lama, Karmapa, Karmapa Lama belongs to which of the following sect of Tibetan Buddhism? किससे रिलेटेड है? कंगयुपा से रिलेटेड है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी हमें नहीं पता, मुझे खुद, आइए हम इसको देख लेते हैं। Karmapa Lama belongs to the Kagyupa sect of Tibetan Buddhism, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। Which of the following statement is correct about the Lord Buddha? Buddha, Buddha नहीं सही, बुद्धा, हाँ। Born in Kapilavastu is the correct answer, ठीक है। Attain enlightenment in, enlightenment in Bodh, Bodh के। देखिए क्वेश्चन को तोड़ मरोड़ रहा है, केवल क्या कर रहा है, तोड़ मरोड़ रहा है। अभी हम लोग ने इसी क्वेश्चन को देखा था मैच द फॉलोइंग फेज में, अभी देख रहे हैं स्टेटमेंट बेस में। तो इसी तरीके से सवाल पूछा जाता है। ही डिस्कार्डेड द वैदिक रिलीजन, सही बात है। प्रीच नोबल ट्रूथ, ये भी सही बात है। तो D option is the correct option, ठीक है। Now come to 51, Mahabodhi temple was built by Bodh Gaya. कहाँ पे बनाया गया था? गौतम बुद्ध रिसीव यहाँ पे, जहाँ पे एनलाइटमेंट उनको रिसीव हुआ था वहाँ पे महाबोधि टेम्पल बनाया गया। द बोधि वृक्ष in Bodh Gaya belongs to which of the following generation? That is belong to the fifth generation. ये देखिए bpsc में सवाल आया भी हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। बोधि वृक्ष किससे रिलेटेड है? फिफ्थ जनरेशन से। Now come to question number 53, which of the following Buddhist sacred place is situated on the bank of river Niranjan? वो कौन है? बोध गया, निरंजना नदी के किनारे था। The teaching of Buddha was related to किससे था? Purity, holiness and of conduct, इससे रिलेटेड था महात्मा गांधी का, महात्मा बुद्धा का teaching. Who among the following wanted to become the leader of the Sangha even during the, uh, lifetime of Buddha? कौन बनना चाहता था? उन्हीं के कजिन, कजिन का क्या नाम था? देवदत्त नाम था, लेकिन वो अपने इस, अ, भेड़िया उस चाल, इस चाल में वो सक्सेस नहीं हो पाया।
Whom of the whom of the following did Gautam Buddha nominate for the leadership of Buddhist Sangha after his death? किसको किया? आइए देखते हैं किसको किया। गौतम बुद्ध ने किसी को अपॉइंट नहीं किया any successor and asked his follower to work towards liberation. The teaching of the Buddha existed only in an oral tradition. Sangha held a number of Buddhist council to reach consensus on matter of Buddhist doctrine and practice. उनके प्रैक्टिस और उनके जो नियम है उस पर चलिए, बस यही बुद्धा ने कहा था कि उनके कोई सक्सेसर नहीं था। चलिए आगे देखते हैं। After the Mahaparinirvana Lord Buddha the first Buddhist council कहाँ पे हुआ था? राजगिरी में हुआ था, हम लोग देख लिए थे। The concept of eightfold path form the theme of क्या था? धर्मचक्र परिवर्तन सुता इसको कहते हैं। Now come to 59 को number question, which of the following is true about Gautam Buddha? कर्म बिलीव में करते थे, सही है। बिलीव इन रिबर्थ ये करते थे, सही है। अटेन निर्वाण, सही है। वो पावर, गॉड के पावर में बिलीव करते थे, ऐसा कुछ नहीं है। वो कहते हैं अपने ही बिलीव, अपने ही ऊपर वो हर आदमी के अंदर एक पावर है, वो इस पर बिलीव करते थे। वो कर्म के डॉक्ट्रिन पे क्या करते थे? बिलीव करते थे, ठीक है ना, याद रखिएगा। Now come to question number 60। Entry of woman as a bhikshuni into the Buddhist Sangha was allowed by Gautam Buddha at किस, अ, कहाँ पे किए थे? वैशाली में किए थे, बहुत इंपॉर्टेंट है। और किसके कहने पे किए थे, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। वो किए थे किसके? आनंद, उनके जो फेमस बहुत अच्छे डिसाइपल थे आनंद, उनके कहने पे किए थे। Now come to question number 61, who is called the crypto, crypto Buddhist? Crypto Buddhist किसको कहा जाता था? वो कहा जाता था शंकरा को ही क्रिप्टो का, कहा जाता था। Adi Shankara was one of the greatest philosopher of the Hinduism. Adi Shankara is sometime was called crypto Buddhist, important है ये क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है। इन्हीं को कहा जाता था क्रिप्टो बुद्धिस्ट। किनको कहा जाता था? आदि शंकरा को ही कहा जाता था crypto Buddhist by the scholar because the challenge of Buddhism and took away of its concept and merge in the mainstream of Buddhism, Hinduism. Buddhism lost its unique appeal after the, uh, external invasion of Buddhist monasteries. Buddhism had lived to India and take refuge, refuge in Tibet, China and other Southeast Asian countries. Now come to question number 62. Sorry, what is Tripitaka? Three monkey of Gandhi ji नहीं, ब्रह्म विष्णु महेश नहीं, त्रिनेत्र ऑफ महावीर नहीं, collection of preaching of Buddha, that is the correct answer. यही थे त्रि, त्रिपिटक। कौन कौन से थे? सुत पिटक, अ, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, यही थे। त्रिपिटक, त्रिपिटक कौन कौन से थे? अ, किसकी सेक्रेड बुक है ये? जैन की है, हिंदू की है, पारसीज की है कि बुद्धिस्ट की है? बुद्धिस्ट की है भैया। ये देखिए 63 B S, B P S C में आया हुआ क्वेश्चन है, important. Tripitaka text was related to which of the following, uh, region? जाहिर सी बात है Buddhism से रिलेटेड है। Tripitaka is associated which of the following?
बुद्धिस्ट से है। Which of the following Buddhist text contain the rules of monastic life, वो है विनय पिटक में लिखा हुआ। Which of the following Buddhist literature contain the Buddha sermon on matter of ethics and doctrine, वो लिखा है सुत्त पिटक में, ठीक है। Yamaka belongs to the Buddha, Buddhist Pitaka, किससे में लिखा? अभिधम्म पिटक में। यमका जो है वो बिलोंग किसमें करता है? बुद्धिस्ट के किस पिटक से करता है? अभिधम्म पिटक से करता है, ठीक है। चलिए अब ये देखिए कुछ, अ, क्या कहते हैं आपके टेक्स्ट दिए हुए हैं और इसको पढ़ करके क्या करना है, इसका मतलब समझते हुए आंसर देना है, ठीक है। देखते हैं, in ancient Indian Buddhist monastery a ceremony called Pavarana used to be held in used to be held. It was the occasion to, uh, elect the, uh, Sanghaparyanika and to speak speaker one of the one on dharma and other on Vinay. नहीं, ये क्या है? Confession by monks of their office offence committed during the, their stay in the monastery during the rainy season, ये इसका मतलब है, ठीक है। Now to come to question number 70, Ashokaram, Ashokaram monastery was situated at, वो कहाँ पे है? पाटलिपुत्र में है, ठीक है ना, Ashokaram monastery. Now come to question number 71, where is the highest in the number world Vishwa Shanti Stupa located in Bihar? Where is the highest in the world Vishwa Shanti Stupa located in Bihar, ठीक है ना। हाईएस्ट इन द वर्ल्ड कहाँ पे विश्व शांति, कहाँ पे लोकेटेड है? राजगीर में लोकेटेड है। और कितने हाइट है उसकी? 400 मीटर हाइट है, ठीक है ना, पे लोकेटेड है विश्व शांति स्तूप है। The giant Buddha statue 80 feet at Bodh Gaya was constructed by, कौन वो हो सकते हैं? Japanese. Where the word stupa has been used for the first time, stupa कहाँ पे? ऋग्वेद में किया गया था। और ऋग्वेद में क्या था उसका नाम था, आ, मतलब था ट्री स्टेम था, याद रखिएगा दोस्तों। The stupa site which is not connected with any incident of Lord Buddha's life is, वो स्तूपा साइट बताइए जो नॉट किसी से कनेक्टेड नहीं था, वो सांची स्तूप था, ठीक है। सांची स्तूप जो बनाया गया था वो क्या कहते हैं, किस लिए बनाया गया था, आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है ना, आप लोग ज़रूर बताइएगा किस लिए बनाया गया था। क्योंकि पहली बात तो वो किसी, मैं बता देता हूँ आपको खुद ही, क्योंकि वो सांची स्तूप है वो किसी भी बुद्धा के लाइफ के स्टोरी से क्या होता एसोसिएटेड नहीं था, पहली बात अब यही जानिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 75 कहता है it was also ancient name of the famous tourist destination of Sanchi, क्या था? ककनाम था, ककनाम, ठीक है। Now come to question number 76, which is is correct chronological order of the following stupas, वो कौन था? ये क्वेश्चन क्या है, आ, ये क्वेश्चन में दिक्कत है थोड़ा, क्योंकि ये कहते हैं इसके आंसर डिस्प्यूटेड है, ठीक है। Now to come to question number 77, World is unstable and transient is related to which of the following, वो इसमें लिखा है Buddhism में। हु एडवोकेटेड नियो Buddhism, किसने किया? वो अंबेडकर साहब ने किया। Who among the following known as the light of Asia, Gautam Buddha को कहते हैं। Who among the following known as the light of Asia, Gautam Buddha. Which of the following cultural, uh, history of India, which one of the following is correct description of the three paramitas? Paramitas किससे रिलेटेड है? Perfection whose attained led to the Bodhisattva path, ये हम लोग पढ़ा हुआ है। वो जो, अ, अटेन करते हैं बोधिसत्व को पार्ट को परफेक्शन के तरीके से, उसी को कहते हैं परमितास। Now come to question number 82, sir Edwin Arnold की बुक का लाइट ऑफ एशिया वो किस पे बिलीव है? ठीक, वो ललित विस्तार पे रिलेटेड है, ठीक है ना, ये याद रखिएगा, ये ललित विस्तार के कंटेंट पे रिलेटेड है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन रिपीटेड नहीं है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से आपको एक नॉलेज मिल रही है। बाकी भी क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं कि नहीं इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रिपीटेशन है, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि प्रीवियस ईयर का क्या वेटेज है आपके एग्जामिनेशन प्रोस्पेक्टिव में। Now come to question number eighty three, eighty three, what is the fundamental difference between Hinayana and Mahayana sect of Buddhism? Worship of God and goddess is the correct answer, ठीक है ना, इसीलिए उन लोगों के बीच में क्या है, अलगाव है, ठीक है। अभी हम लोगों ने ऊपर पढ़ा भी था। Gautam Buddha was elevated to the position of God during the period of, Kanishka के पीरियड में था, आप लोग हम लोग देखा था, जहाँ पे हीनयान और महायान का सेक्ट बटा था, ठीक है, याद रखिएगा। The first human statue worshipped in India were those of, वो कौन था? बुद्धा का, ठीक है। In India Gautam Buddha was worship first thought ideal by the Mahayana sect of Buddhism. Mahayana और हीनयान में आपको अंतर बताया था। हीनयान जो थे वो क्या कहते हैं, उनके, वो उनको एक महापुरुष की तरफ से देखते थे, और जबकि महायान के लोग उनको भगवान के रूप में देखते थे। चलिए, <coughs> sorry, oldest sculpture of Buddha is made of, of in which style, वो किस स्टाइल में बनाया गया था? चलिए देखते हैं। कुषाण के पीरियड में various Buddha and Bodhisattva were made in Mathura and Gandhara style, Mathura और गांधार स्टाइल में बनाया गया। As per V S Agarwal, Buddha statue were made first made in Mathura only. As per Huan Tsang, the first Buddha statue was made in Kaushambi, but various other historian gives credit to Gandhara style to for first statue of Buddha. Hence it is cannot be said consci-, uh, consciously for the first statue of Buddha was made of. मतलब इसमें अभी क्या है, डिस्प्यूट है, कुछ बता नहीं सकता है कि ये किस स्टाइल में बनाया गया था। Which of the following led to the foundation of ideal worship of the, in the country, वो कौन था? Buddhism, ठीक है। Now come to question number 88. Name the mudra which is represented by Gandhara Buddha image of Sarnath. First sermon कहाँ पे दिया गया? धर्मचक्र परिवर्तन है, धर्मचक्र में। The standing, the standing statue of Gautam Buddha was built in which period? किसके पीरियड में बना था? कुषाण के पीरियड में बना था, ये याद रखेंगे आप लोग। Question number 90, Lord Buddha image is sometimes shown in the With the hand gesture called Bhumi Sparsh Mudra. उसका क्या मतलब, तो अर्थ उनका क्या है, विटनेस है, यही उन्होंने बोला था। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी क्या है, सही है। और Buddha calling, Buddha's calling of earth to be witness as witness his purity and chastity despite the temptation of Mara, is the correct answer. सर्दी काफ़ी हो गई है दोस्तों, इसलिए आप लोग बचा करें, मौसम चेंज हो रहा है, ठीक है ना, इसलिए मुझे भी पकड़ लिए कस के, इसलिए मैं थोड़ा सा थोड़ा डिस्टर्ब हूँ आज, इसलिए माफ़ी चाहता हूँ आप लोग से। सारनाथ बुद्धा का, चलिए आगे बढ़ते हैं। सारनाथ बुद्धा इमेज ऑफ भूमि स्पर्श मुद्रा बिलोंग्स टू किस, किसके पीरियड से था? ये गुप्त पीरियड से एसोसिएटेड था। अब देखिए ये मैं, मैं फॉलोइंग पेयर्स को मैच करना है, अब इसमें करेक्टली मैच कौन है ये बताना है, ठीक है, इसमें करेक्टली मैच जो है वो आपको बताना है, ठीक है। अब ये क्या है, परिवारिका रिनोसिएशन एंड वांडरर, ठीक है ना, ये सही है आपका। सरमाना जो है प्रीस्ट विथ हाई स्टैचू, और उपासक क्या है, ले फॉलोअर ऑफ Buddhism, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका इस हिसाब से सही है। ये और शर्माना जो है, श्रा-, श्रामाना जो है वो प्रीस्ट विथ हाई स्टैचू से रिलेटेड नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 93 पे चलते हैं। सारनाथ बुद्धा इमेज ऑफ भूमि स्पर्श मुद्रा बिलोंग्स टू, किससे है? गुप्त पीरियड से, अभी हम लोग देख चुके हैं। Kushinagar the capital of Malla republic सही है। Lord Buddha Mahaparinirvana took place in Kushinagar, एकदम सही है। तो इसका दोनों ही ऑप्शन सही है, लेकिन क्या इसको ये क्या जस्टिफाई कर रहा है क्या? ऐसा नहीं है, ठीक है ना, इसलिए option number B is the correct answer. 95 question जो है कहता है लोथल, सारनाथ, सारनाथ क्या है? पहला सरमन है जो बुद्धा ने दिया था। राजगीर क्या है? लॉयन कैपिटल ऑफ अशोक, ठीक है। नालंदा क्या है? अब ये कह रहा है क्या, इस क्वेश्चन में क्या करना है, इस क्वेश्चन में क्या करना है, आपको करेक्ट आंसर को चूज करना है, ठीक है ना। तो आपका क्या कह रहा है, Rajgir lion of capital of Ashoka नहीं, Nalanda great seat of Buddhist learning सही है, और लोथल क्या है, एंशिएंट डॉकयार्ड है, सही है। तो 1 2 4 is the correct answer, C option जो है हमारा क्या है, करेक्ट है उस हिसाब से। राजगीर क्या था, राजगीर क्या था, अब देखिए राजगीर के बारे में बता रहा है राजगीर। अब क्या होता है, अशोक जो है, अशोक का कैपिटल क्या था, आप लोग हमको बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 97 पे चलते हैं। स्थारविदिन्स, स्थार, अ, अ, स्थाविरवादिन्स जो बिलोंग टू महामायन, महामायन Buddhism, ठीक है ना, ये महामाया Buddhism से रिलेटेड था। लोका, अ, लोकतारवादिन जो सेक्ट था, offshoot of Mahasanghika and sect of Buddhism, ये एकदम सही ऑप्शन है। The defici-, the deification of Buddha by Mahasanghika foster the Mahayana Buddhism, हाँ एकदम सही है, क्योंकि स्थारविदान जो थे वो महामाया से नहीं थे, महामायन Buddhism से नहीं थे, वो किससे थे रिलेटेड, हीनयान से थे, हीनयान Buddhism से थे। इसलिए option number 1 is the wrong and option number B is the correct answer.
Deification of the Buddha Buddha और treading the path of Bodhisattva, image of worship of rituals. अब इसमें क्या करना है, कौन सा फीचर है आपका महायान ट्रेडिशन Buddhism से? तो तीनों ऑप्शन सही है, तीनों ही महामाया के फीचर्स को क्या करते हैं, डिपिक्ट करते हैं। डेफिकेशन ऑफ बुद्धा वो करते थे, treading the path of Buddhism, Bodhisattva, Bodhisattva का क्या कहते हैं, वो क्या कहते हैं, पाथ को उनको फॉलो करना है, और इमेज वर्शिप करते थे, रिचुअल करते थे। ये किसका सेक्ट है, महायान सेक्ट है। With reference to the religious history of history of India, consider the following statement. The concept of Bodhisattva, concept of Bodhisattva is the central to Hinayana sect of Buddhism, ठीक है ना। बोधिसत्व इज कंपोज, क्या कहता है, compassionate one on his way to the enlightenment, ये क्या कहते हैं, एकदम सही है। Bodhisattva delay to the achieving his salvation to help the all sentiment sentiment belonging on their path to do it, एकदम सही है। तो टू और थ्री ऑप्शन क्या है, एकदम सही है, वन एकदम नहीं सही है, क्योंकि concept of Bodhisattva is central central to Hinayana sect to Buddhism, ये जो है ना वो नहीं सही है, ठीक है ना। वो किससे रिलेटेड है, महायान से रिलेटेड है, अभी हम लोगों ने ऊपर पढ़ा, इसलिए B option is the correct option. Now come to question number hundred, the largest and the most evolved rock cut chaitya hall of Hinayana phase is situated at, वो कहाँ पे है, कार कार्ले में है, ठीक है ना, कार्ले में रिलेटेड है। वो कार्ले कहाँ है, पुणे में है, ठीक है ना, याद रखेंगे। Question number hundred and one, which of the following, which Indian Buddhist monk had been sent to China first century AD में, किसको भेजा, नागार्जुना को भेजा गया, हम लोगों ने पढ़ रखा है, इसी को कहते थे हम लोग, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, इंडियन आइंस्टाइन भी कहते थे, जो, जो प्रीचिंग की है क्या Buddhism की वहाँ पे चाइना में। द डॉक्ट्रिन ऑफ वॉइड, शून्यता, propounded by the Buddhist philosopher Nagarjuna ने किया था, और उनकी किताब का नाम क्या था, माध्यमिक कारिका था, ठीक है ना, याद रखेंगे। तो which Buddhist school did Nagarjuna belong, किससे वो रिलेटेड थे, माध्यमिका से रिलेटेड थे। बुद्धिस्ट सेंटर ऑफ लर्निंग कौन सा था, विक्रमशिला था, याद रखेंगे। Question number one hundred five, which one of the following ruler did not contribute toward the expansion of Buddhism, कौन कंट्रीब्यूट नहीं किया, पुष्यमित्र शुंग नहीं किया, किया, ठीक है ना, बाकी सभी लोग ने किया था। 106 नंबर क्वेश्चन था, which of the following state Odantapuri education centre was situated, कहाँ पे था वो, ये बिहार में था, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। उसी को हम लोग उदानपुरा भी कहते थे, उदानपुरा भी कहते थे, Udantapura. Vallabhi university was situated at in, ये कहाँ पे है, गुजरात में है, ठीक है ना। ये भी क्या है, बुद्धिस्ट लर्निंग सेंटर है, याद रखिएगा। ना question number 108, Nalanda university was founded during the dynasty of, किसके तरह, गुप्त काल में ये बनाया गया था। 109, who among, who was the founder of Nalanda university, Nalanda university के फार्मर कौन थे, वो आपका कौन थे, नालंदा यूनिवर्सिटी के फार्मर कौन बनाया था, कुमार गुप्त ने बनाया था, याद रखिएगा।
Why was Nalanda University famous in the world? Buddhist religious philosophy की वजह से। 111 नंबर क्वेश्चन रिलीजियस किसके रेफरेंस में? Religious history of India, consider the following student. सौ Sautrantika and Sammitiya were the sects of Jainism, ठीक है। और सर्वती, Sarvastivadin held at the constituents of phenomena were not holy monastery but existed forever in later period, एकदम सही है, तो बी ऑप्शन एकदम सही होगा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 112 असर्शन रीजन क्वेश्चन है। Till the end of twelfth century of Nalanda Mahavir lost his glory, its glory, ठीक है, एकदम सही है। State protection and CC ceased to be available to Mahavira, महा, महाविहार, एकदम सही है दोनों, इसका ऑप्शन भी सही है और इसका uh, क्या कहते हैं रीजन भी सही है, असर्शन रीजन भी दोनों सही है। नव नालंदा महावीर जो है वो इस किस लिए फेमस था? वो पाली रिसर्च सेंटर था, इसलिए वो फेमस था। Which of the following common to the both Buddhism and Jainism? Sorry, avoidance of extremities of penance and enjoyment, indifference to the uh, authority of the Veda, denial to the efficacy of rituals या नॉन इंजरी टू एनिमल्स। तो इस हिसाब से जो होगा B option is the correct answer. ये सारी चीज़ें सही थी, बस avoidance of extremities of penance enjoyment, बहुत ज़्यादा Buddhism जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पेन को नहीं बिलीव करता था, बल्कि जैन में क्या था, पूरे एक्सट्रीम पेन के साथ सब चीज़ों को लेते हुए चलना होता था। Now come to question number 115. With reference to the history of, of India, which of the following were common to both Buddhism and Jainism? कौन था आपका? Avoidance of extremities and penance of enjoyment अभी देखें वो गलत है। Indifference to the authority of Veda एकदम सही है क्योंकि डिफरेंसेस बनाते थे और इंडिफरेंस था, ठीक है ना। Denial to the denial of the efficiency of rituals, ये भी ऑप्शन क्या है, सही है। इस वजह से ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाता, सही हो जाता। Now come to hundred number question number 116, which of the following is not common between Buddhism and Jainism? वो है आपका सेल्फ मोटिफिकेशन, ठीक है ना। Lord Buddhism preach the following four noble path, ठीक है ना, और उसको करेक्ट ऑर्डर में हमको रखना है। तो पहला है देयर इज सफरिंग, ठीक है ना, सफरिंग के साथ क्या है, there is a path of leading to the cessation of suffering, ठीक है, फिर there is a cessation of suffering और there is a cause of suffering. तो option number C is the, उस हिसाब से क्या बोलते हैं, और question number, option number, sorry sorry थोड़ा गड़बड़ कर दिया मैंने। पहला है देयर इज अ सफरिंग, फिर है there is a cause of suffering, फिर होगा there is a cessation of suffering, थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया था, there is a path of leading to cessation of suffering, ठीक है ना। तो option number A is the correct answer. Question number 118, both Jainism Buddhism believe that, किस पे बिलीव करते थे? कर्म पे बिलीव करते थे और transmission of soul were correct, ठीक है ना, ट्रांसमिशन ऑफ सोल होना चाहिए, ये बिलीव करते थे। क्वेश्चन नंबर 118 का ऑप्शन ए, ए जो है वो है करेक्ट आंसर है। 119 क्वेश्चन नंबर कहता है rejected the concept of rebirth.
उनका रीज़न क्या था? सोल इज़ इमोर्टल, सोल क्या है? मोर्टल है, ठीक है ना। सोल तो मोर्टल है, लेकिन वो रीबर्थ के कॉन्सेप्ट को थोड़ी ना, अ, क्या कहते हैं अनट्रू कहते हैं, रिजेक्ट किए थे, वो तो किस चीज़ को एक्सेप्ट किए थे, इसलिए option number D is the correct answer, क्योंकि ये असर, जो असर्शन है वो गलत है और रीज़न है जो वो सही है। क्वेश्चन नंबर 120, ये सारे स्टेटमेंट दिए हैं, कहता है क्या इसमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। It reject the caste and class, एकदम सही ऑप्शन है। It challenge the highest social and ranked Brahmins, ठीक है ना, और it pointed the certain caste as lowest, एकदम सही है। C option is the correct answer. ये तीनों को सपोर्ट करता था Buddhism की theory. Now come question number 121, Anantavada, no self is the doctrine of, ये किसका था? Buddhism का था, Anantavada. Now come to question number 122, the reason include the expansion of Buddhism, किस लिए था? द सिंप्लिसिटी ऑफ रिलीजन, सही है। स्पेशल अपील टूवर्ड दलित, एकदम सही है। मिशनरी कॉन्सेप्ट ऑफ रिलीजन उससे रिलेटेड था, और रिलीजन, अ, इसका रीजनल लैंग्वेज था, रीजनल लैंग्वेज था, सही है। अब क्या बोलते हैं, ये पूछ रहा है कि the soundness of Vedic script by the philosopher, ये से, अ, कोई वैदिक फिलोसफर का उसमें कोई स्पिरिट का उसमें soundness of Vedic spirit of philosopher, मतलब वैदिक स्पिरिट का इसमें कोई यूज़ नहीं था। 1 2 3 4 जो ऑप्शन हमारा है वो सही है। Question number, answer number C is the correct answer. Question number 123 कहता है who was propounded the doctrine of moment, momentariness, कौन था? वो बुद्ध थे। क्वेश्चन नंबर 124, ठीक है ना, बुद्धा वाज, अ, इसमें, अ, मेडिवल टाइम्स से, अ, क्या कहते हैं Buddhism का डिक्लाइन की वजह से पूछ रहा है ये क्वेश्चन, कंसर्न में पूछा है कौन सा सही है। Buddha was, uh, Buddha was by that time considered as one of the incarnation of Vishnu and the become a part of Vaishnavism, एकदम सही है। The invading tribe of Central Asia till the time of last Gupta king adopted Hinduism and pers-, uh, persecuted Buddhist, नहीं गलत है। The king Gupta was, uh, were strongly oppose to the Buddhism, गलत है, वो तो एकदम सपोर्ट में थे। तो option number A is the correct option, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 125 पे। चैत्य विहार के कंसिडर में ये पूछा क्या डिफरेंस क्या है, चैत्य विहार का डिफरेंस ये पूछा है, ठीक है ना। चैत्य विहार में क्या डिफरेंस होता है? Chaitya is the place while Vihar is dwelling place, ठीक है ना, ये एकदम सही ऑप्शन है, B option is the correct option. Now come to one question number 126. Some Buddhist rock, uh, cut caves are called Chaitya while other are called Vihar. What is the difference between in two? किसमें अंतर है? चैत्य को क्या कहते थे हम, क्या वर्शिप प्लेस था, ठीक है ना। चैत्य चित्त से रिलेटेड है, याद रखिएगा। Chaitya is the place of worship while the Vihar is the place of dwelling place of monks, इसलिए option number B is the correct answer. Now come to question number 127, correct statement पूछा है। The early Chaitya grihas and viharas of Guntupalli और West Godavari district are rock cut, हाँ एकदम सही है। द चैत्यास of vihars of eastern Deccan are unusually, usually rock cut, ये रॉक कट नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर 127 का ए ऑप्शन क्या है, सही होगा।
Now come to question number 128, which which form of Buddhism was prominent during the Sultanate period? कौन था? वज्रयान जो था वो कहते हैं मेडिवल टाइम में कहते हैं वज्रयान क्या था, उसमें क्या करते थे लोग, तंत्र मंत्र की जो विद्या थी उसमें बताई जाती थी वज्रयान में। क्या कहते हैं वो एट्थ एट्थ सेंचुरी में ज़्यादा उसकी जो क्या कहते हैं वो फ्लरिश्ड हुआ था, ये याद रखेंगे आप लोग। और वज्रयान जो है वो क्या कहते हैं मिडवल टाइप का, मिडवल टाइम में ही बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हुआ था, ये भी याद रखेंगे। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए स्टार मार्क लगा रहा हूँ। With reference to the Indian history, who among the following is the future Buddha and yet to come a save world? वो कौन था? मैत्रेय थे, ठीक है ना। मैत्रेय जो हैं वो अपीयरेंस ऑफ बुद्धा स्क्रिप्चर कहते हैं कि वो फ्यूचर बुद्धा हैं जो आएंगे और दुनिया को बचाएंगे। Now come to question number 130, which one of the following statement is correct? Ajanta cave live in the gorges of Waghora river, एकदम सही है। Sanchi Stupa is live in the gorge of Chambal river, नहीं। और ये क्या कहते हैं Pandu Lena cave shrine lie in the gorge of Narmada river, नहीं। और अमरावती, अमरावती, अमरावती stupa lies in the gorge of Godavari river, ये भी गलत है। तो अजंता केव जो है वो कहाँ पे लाई करती है? गॉर्ज ऑफ वाघोरा रिवर में। तो बहुत ही अच्छे तरीके से और उम्दे तरीके से हमारा जो Buddhism का थ्योरी और mcq दोनों ख़त्म हो चुका है। कुछ क्वेश्चन को मैंने जल्दी जल्दी ख़त्म इसलिए किया है क्योंकि ये नंबर ऑफ क्वेश्चन का रिपीटेशन बहुत ज़्यादा था दोस्तों, और ठीक है ना, हमारे पास भी एक लिमिटेड टाइम होता है और आपको समझाना सब चीज़ रहता है। और मेरे हिसाब से जहां आपको समझाना मैंने आपको समझा दिया है। अगर आप ऊपर की थ्योरी ढंग से पढ़े रहेंगे तो ज़रूर क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ आप बार-बार क्वेश्चन को और क्वेश्चन की प्रैक्टिस ज़्यादा करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा बार प्रैक्टिस करें और जितनी भी थ्योरी है उसको मैक्सिमम टाइम रिवीजन करें। जितना ही रिवीजन करेंगे, जितना शार्पन द एक्स करेंगे, उतने अच्छे से आप पेड़ को काट सकेंगे। इसीलिए बार-बार मैं कहता हूँ बार-बार रिवाइज कीजिए। जो थ्योरी मैंने ऊपर पढ़ाई उसके बिहाफ पे 130 क्वेश्चन हम लोग ने सॉल्व, सॉल्व कर लिए हैं। 130 क्वेश्चन थे जिसमें से आप मान के चलिए hundred and twenty, hundred and twenty या 115 क्वेश्चन या 120 क्वेश्चन जो है वो डायरेक्ट प्रीवियस ईयर से रिपीटेड सवाल था। सोचिए वो हर स्टेट एग्जाम में पूछ रहे हैं। तो ये आप देख लीजिए कि ये कितना प्रोमिनेंट चैप्टर है हमारे U P S, U P P C S, U P S C, M P P C S, B P S C, Bihar public service commission के लिए ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए दोस्तों इस चैप्टर को आप बार-बार, बार-बार इसको देखेंगे और देखने के तरीके से ही ये क्या होगा, आराम से आप इसको क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे। और करने के बाद आप इसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे और जैसे ही आप प्रैक्टिस करेंगे देखिएगा ये जादू के तरीके से आपके क्वेश्चन इसके सारे सही होने लगेंगे। और आशा करता हूँ आज का लेक्चर जो है आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। चलिए तब तक के लिए, अ, चलता हूँ। धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।